Hello my beautiful souls, welcome to my YouTube channel Tarot with Shivi 888। Dear, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे से अपना इनर वर्क कर रहे हैं। <clears throat> Channel पर आए तो रिक्वेस्ट करूंगी सब्सक्राइब करें इस चैनल को। वीडियो पसंद आता है तो लाइक this video. Guys, एक जनरल कलेक्टिव और टाइमलेस रीडिंग है, आपसे जितना रेजोनेट करे उतना रखिए। एंड ये reading married, unmarried, male, female सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए भी। ओके, स्टार्ट करते हैं हम आपकी रीडिंग को, देखते हैं आपके पार्टनर इस वक्त आपको लेकर क्या सोच रहे हैं, क्या उनकी करंट एनर्जी है। ऑल्सो अगर चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ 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 नए हैं तो मैं रिक्वेस्ट करूँगी subscribe my channel. Personal reading के लिए व्हाट्सएप कर सकते हैं, नंबर स्क्रीन पे है। फोकस कीजिए अपने पार्टनर की एनर्जी पे, देखते हैं हरिहर आपको क्या, क्या गाइड करना चाहते हैं। ऑल्सो आज की एनर्जी तो नेगेटिव है, ब्लैक ब्लैक हो गया शुरुआत में ही। हम्म, तो आज आपके पार्टनर जो हैं इन पर कुछ कुछ नेगेटिविटी है, नेगेटिविटी का इफेक्ट है। आ, गुस्सा हो सकते हैं लोगों से, चिड़चिड़ा सकते हैं, कलेश कर सकते हैं। आप भी अगर बात करते हैं तो आज आपके साथ भी चीज़ें मतलब थोड़ी सी रूखी रूखी हो सकती हैं, क्योंकि जब इंसान के अंदर बहुत ज़्यादा नेगेटिव बढ़ नेगेटिविटी बढ़ जाती है, इंसान नेगेटिव होता है, गुस्से में होता है, चिड़चिड़ापन होता है उसके अंदर, तो भाई उसको हैंडल करना, उसको डील करना मुश्किल हो जाता है। तो शुरुआत की एनर्जी आई है। आज अगर आप अपने पर्सन से बात करें तो आप उतनी बात करें जितनी वो आपसे करते हैं। कोई भी गंभीर टॉपिक टॉपिक पर आप अपने पार्टनर से बात ना करें ज़्यादा गंभीर, जब तक कि वो नहीं करते सामने से, क्योंकि एनर्जी बहुत ज़्यादा पॉजिटिव नहीं लग रही इस पर्सन की। इस पर्सन की एनर्जी पता क्या है, सबको देख लिया मैंने, ये है इस पर्सन की एनर्जी, इसलिए चिड़चिड़ा रहा है। सबको देख लिया मैंने, कौन कितना स्वार्थी होता है, कौन कितना ऐसा होता है, कौन कितना लालची होता है, कौन कितना मतलबी होता है, सबके सबको देख लिया मैंने बहुत अच्छे से। ये इस पर्सन की एनर्जी है और यही भाषा है और यही एनर्जी है इस पर्सन की। इतना ही चिड़चिड़ापन उस पर्सन की एनर्जी में है। सबको देख लिया मैंने। <clears throat> कोई अपना नहीं होता, कोई सगा नहीं होता, सब बस दिखते अपने हैं, सगे दिखते हैं सिर्फ, होता कोई नहीं है अपना सगा, होता कोई नहीं है अपना। ये एनर्जी, इस तरह की एनर्जी में आपका पार्टनर, I hope आप समझ गए होंगे कौन सी वाली चिड़चिड़ापन की एनर्जी है ये। देखो यहाँ पर एक राइट का निशान मिला है, ठीक है। यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर कह रहे हैं कि जैसे वो पर्सन बोलते हैं कि मैं सबको सही समझता था, सबको सही समझती थी मैं, मतलब मैंने सबको सही समझा, कितना मैं इन लोगों को मानता था, कितना मुझे लगता था ये मेरे अपने हैं, ये मेरे अपने हैं, ये सही हैं, ये ऐसे हैं, ये वैसे हैं, सब मतलबी होते हैं, सब नालायक होते हैं। ये वाली एनर्जी है आपके पार्टनर की।
अंत में हर इंसान अपने बारे में सोचता है, अपने बारे में जीता है। पता नहीं क्यों चिड़चिड़ा रहा है, क्या हुआ है इस पर्सन की लाइफ के अंदर ऐसा। लेकिन आज के दिन में सबसे नाराजगी है और सबको ब्लेमिंग एनर्जी है कि इनके लिए मैंने इतना किया, इनके लिए मैंने सब कुछ किया, फिर भी ये सब मतलब ही हैं, सब धोखेबाज लोग हैं, सब चीटर्स हैं, ठीक है, अपने बारे में सोचते हैं, अपना हित चाहते हैं, अपने लिए करते हैं, बाकी दुनिया जाए भाड़ में। ऐसी इस तरह की एनर्जी इस पर्सन की लग रही है जैसे आ, मतलब हर हर चीज़ को ना जैसे ये, हाँ देखो अगेन अगेन यहाँ पर ब्लैक ब्लैक हो रहा है। आज के दिन में आपके जो पार्टनर है इनकी एनर्जी बहुत ज़्यादा पॉजिटिव नहीं है। देखिए कहना नहीं चाहिए वैसे भी मैसेज मतलब रीडिंग में जब निकलता है तो मजबूरन देना पड़ता है, कहना नहीं चाहिए, बट हो सकता है कुछ लोगों के पार्टनर ना लड़का है लड़कियां जो भी हैं, लेकिन वो जो एनर्जी होती है ना कि जब इंसान बहुत ज़्यादा तकलीफ में चला जाता है तो एक वो नशे वाली जो एनर्जी होती है वो भी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है, नशा करने वाली जो एनर्जी होती है। हालांकि ये टॉप ये ये जो एनर्जी है ये अच्छी एनर्जी नहीं है, ठीक है, जब आप गुस्से में हो तो इस तरह की चीज़ें करो, लेकिन दिख रही है तो मुझे बोलना पड़ेगा, मजबूरी है, मेरे तो मुंह से नहीं निकलता जल्दी, लेकिन हाँ आपके पार्टनर उस एनर्जी में दिख ज़रूर रहे हैं। जैसे ये पर्सन बार बार ये कह रहे हैं सबको देख लिया मैंने, सबको देख लिया, आज मैंने देख ही लिया सबको, पता नहीं इस पर्सन की एनर्जी ऐसी क्यों है, सबको देख लिया मैंने, किसी पे भरोसा नहीं करूंगा, किसी पे भरोसा नहीं करूंगी, सब सब बेईमान होते हैं, मतलब ऐसी वाली एनर्जी है ना इस पर्सन की, हर किसी को ये कह रहा हूँ कि सबको देख लिया मैंने, आज इनकी आंखें खुली हों कि सब क्या होते हैं। अभी तक तो जैसे पर्सन सो ही रहे थे, अभी तक तो उन्हें पता ही नहीं था जैसे कि लोग क्या होते हैं, कैसे होते हैं। घल गया आपके पार्टनर का दिमाग, माफ करिएगा, ऐसी एनर्जी आ रही है। <laughs> वैसे ये बात मैं आपको सच बात बताऊं, जब यूनिवर्स को आपको चाहिए होगा ना कि वो आप उनकी तरफ आगे बढ़ो, तो वो आपको दुनिया के असली रंग ज़रूर दिखाते हैं। ये बात बिल्कुल फैक्ट है जो मुझे रीडिंग में दिख रही है। तो जो हो रहा है आपके पर्सन के साथ वो गलत तो नहीं हो रहा है, ठीक है, बस लेकिन आपके पार्टनर ने उम्मीद बहुत लगाई थी लोगों से, और हो सकता है बहुत लोगों का किया भी हो। जब आप बहुत लोगों से उम्मीद लगाते हो और उनका बहुत करते हो, तब आपको ज़्यादा चिढ़ मचती है कि मैंने इतना किया और ये रिजल्ट, ये तो मैं डिज़र्व नहीं करती थी, ये तो मैं डिज़र्व नहीं करता था, ये एनर्जी आ रही है।
इस वक्त ना इस पर्सन के स्क्रीन पे या फिर इन, इनकी लाइफ के अंदर ना गणेश भगवान जी से रिलेटेड चीज़ें जा रही हैं, ठीक है। देखो एक बहुत अच्छी चीज़ बताती हूँ, किसी का सवाल यहाँ पर भी होगा तो उसका भी क्लियर हो जाएगा। जैसे आपने गणेश भगवान जी की और भगवान शिव की स्टोरी देखी होगी, जहाँ पर भगवान शिव अपने त्रिशूल से खुद भगवान गणेश का जो सिर है वो धड़ से अलग कर देते हैं। उसका कारण पता है क्या होता है? क्योंकि उस वक्त वो उन्हें लेसन दे रहे होते हैं कि सिर में अहंकार वास करता है, यानी कि यहाँ पर अहंकार है। और वो अहंकार में जब भगवान शिव से बात कर रहे होते हैं, हालांकि वो अपने, वो तो अपनी माँ की आज्ञा मान रहे होते हैं, लेकिन उन्होंने भगवान शिव को कहीं ना कहीं रोका और उसके बाद फिर उनकी बात भी नहीं मानी और फिर उनको ईगो भी दिखाया कि मैं ये मैं वो। तो यहाँ पर भगवान शिव उनका जो सिर है वो अलग ही कर देते हैं एकदम। यहाँ पर ये स्टोरी जो है ना पूरी भगवान शिव की और गणेश जी की, जिन्होंने भी देखी है, वो पूरी की पूरी स्टोरी ये बताती है कि ईश्वर को अहंकार पसंद नहीं, परमात्मा को अहंकार पसंद नहीं, और हमारे सिर में ना अहंकार वास करता है। इसलिए रावण को भी देखो, रावण की भी देखा कितने सारे सिर थे, सबके सब ईगो को रिप्रेजेंट करते थे। खैर वो सब छोड़ो, तो यहाँ पर ना जो एनर्जी निकल के आ रही है ना, वो ये बताने की कोशिश कर रही है कि आपके पार्टनर को ना कुछ इस तरीके संकेत दिए जा रहे हैं कि ईगो परमात्मा ने दुनिया में किसी का नहीं चलने दिया। आप ये सोचो कि ईश्वर ने, भगवान शिव ने स्वयं माँ पार्वती की परीक्षा ली, फिर भगवान कार्तिकेय भी परीक्षा ली थी, कार्तिकेय भगवान को आप जानते होंगे, उनकी भी उन्होंने परीक्षा ली, भगवान गणेश की भी उन्होंने परीक्षा ली। जब अशोक सुंदरी की बारी आई थी तो भगवान शिव ने उनकी भी परीक्षा ली। तो भगवान शिव तो मतलब अब समझ लीजिए उन्होंने तो सभी की परीक्षा ली है, ठीक है। तो अगर आप किसी की भी भक्ति करते हैं और ये सोचते हैं कि ये परीक्षा नहीं लेंगे तो ये तो बिल्कुल ही गलत है। परीक्षा तो वो सबकी लेते हैं, जब उन्होंने परिवार में ली है तो फिर भक्त की भी लेते हैं वो। तो आपको, आपके पार्टनर को ये समझाने की कोशिश की जा रही है कि अगर आप अहंकार करेंगे या फिर आप ईगो में जाएंगे तो आपकी मार पड़ेगी ही पड़ेगी। आप एक को ईगो दिखाकर दूसरे की तरफ आगे नहीं बढ़ सकते हैं, ठीक है। आपको ईगो तो आपका ब्रेक होगा ही होगा। तो ईगो की एनर्जी है, आपके पार्टनर को इतनी तकलीफ हो रही है ईगो टूटने की वजह से। तो इनकी तरफ ना इसी तरीके की स्टोरी जा रही है जो नहीं बताने की कोशिश कर रही है कि आपके साथ जो भी हो रहा है वो इस वजह से हो रहा है क्योंकि आपके ईगो को मार पड़ रही है, आपका ईगो ब्रेक हो रहा है। तो तकलीफ ये नहीं है कि आपके साथ कुछ बुरा हो रहा है, तकलीफ ये है कि आप ही क्या ईगो है जो यूनिवर्स तोड़ रहे हैं। और वास्तविकता है ये, भगवान शिव ने बहुत, भगवान शिव हो चाहे हरि हो, हरि ने तो सत्यभामा का अहंकार तोड़ा, ठीक है। फिर गरुड़ जी को एक बार अहंकार हो गया तो उनका भी तोड़ा, ठीक है। हनुमान जी से तोड़वाया और सबको दे दे के, मतलब उनको बोल बोल के कि आप इनको जरा शांत करें जाके। सुदर्शन चक्र जो उनके, उनका खुद का अस्त्र है, उनको जब अहंकार हुआ तो उनका भी अहंकार तोड़ा।
ठीक है, नारद मुनि को एक बार अहंकार हो गया तो उनका तोड़ा, तो भगवान अहंकार नहीं चलने देते किसी का भी। आप किसी के सामने भी <clears throat> मतलब आप करते हो, बहुत कुछ करते हो, लेकिन ईगो नहीं आपका चल सकता है। ईगो की तो मार पड़ती ही पड़ती है, स्पेशली तब ज़्यादा पड़ती है जब आप ईश्वर के भक्त हो जाएं या फिर उनकी भक्ति करते हो और आपको अहंकार बढ़ जाए। वो एनर्जी मेरे को यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्मार्टली दिखाई दे रही है इस पर्सन के अंदर कि मतलब ये तो ब्लेमिंग, अभी तो ब्लेमिंग एनर्जी में होंगे, अपनी गलती समझ में नहीं आई, लेकिन इसी तरीके की स्टोरी जो इस पर्सन के सामने जा रही है इस वक्त, स्पेशली भगवान गणेश और भगवान शिव वाली स्टोरी, जहाँ पर इस पर्सन को समझाया जा रहा है कि जो कुछ भी हुआ है ना, आपकी ईगो और आपकी जिद की वजह से हुआ है, आपके साथ जो कुछ भी हो रहा है इसी को तोड़ने के लिए ये सब चीजें आपके साथ घटित हो रही हैं। <clears throat> ये पर्सन जब किसी की शिकायत भी कर रहे हैं ना कि देखो इसने ऐसा किया, इसने ऐसा किया, तो इससे इस पर्सन को लग रहा है कि इग्नोर किया जा रहा है मुझे, कोई मुझे सुन भी नहीं रहा है। इनके पेरेंट्स भी हो सकते हैं, ये इनके फैमिली मेम्बर्स भी हो सकते हैं, इनके फ्रेंड्स भी हो सकते हैं, या फिर स्वयं भगवान। सबकी तरह सबके साथ ही मुझे ये मैसेज मिल रहा है, रेजोनेट कर रहा है। इसी पर्सन आपकी तरफ आया, मेरे साथ उसने ना बहुत बुरा किया, उसने मेरे साथ ऐसा कर दिया, तो जैसे आपने इस पर्सन को इग्नोर कर दिया या इनकी बात का रिस्पॉन्स नहीं किया, फिर ये पर्सन अपने पेरेंट्स के पास गए, उनसे बोला कि मेरे साथ इसने ऐसा किया है, इसने मेरे साथ बहुत बुरा किया, ये हो गया वो हो गया, मेरे पेरेंट्स ने इग्नोर कर दिया। पेरेंट्स मतलब सब लोग इग्नोर क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हो सकता है कि जो चीज़ें आपके पर्सन को लग रही हों, इसने मेरे साथ गलत किया, ऐसा गलत किया, वैसा गलत किया, वो लोगों को ऐसा लगता है कि ये तो आजकल दुनिया ही है तो नॉर्मल है। मतलब आप नहीं समझ सकते जो चीज़ आपको बहुत ज़्यादा पेनफुल लग रही है, बहुत ज़्यादा हर्ट कर रही है, वो दुनिया की नज़रों में उतनी पेनफुल, उतनी हर्टफुल हो ही ना, उनकी नज़रों में तो वो नॉर्मल सी चीज़ हो, ठीक है। लेकिन आपके पार्टनर तो जुड़े हुए थे ना, आपके पार्टनर तो अटैच थे ना, तो उन्हें तो ज़्यादा तकलीफ होगी ना। वो एनर्जी मेरे को यहाँ पर दिखाई दे रही है।
ऐसे इस पर्सन को ना ये बोलना चाहते हो कि तकलीफ हुई है आपके पार्टनर को। लिटरली मैं इस पर्सन की ना ऐसे आंखों में आंखें आंखें दिखाई दे रही हैं और आंखें ना ब्लैक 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 हो रखी हैं, जैसे इस पर्सन को ना मतलब दूसरों को देख देख के बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है और मतलब देखा नहीं जा रहा उस पर्सन को। ऐसा होता ना डियर, यहाँ पर कुछ ऐसी एनर्जी निकल के आ रही है कि जब आप विश्वास नहीं करते हो ना कि ये इंसान ऐसा करेगा, वहां से जब आपको चोट मिलती है ना तो आप सबसे गंदे टूटते हो, जिससे आपने उम्मीद नहीं की होती है। तो वो एनर्जी मेरे को यहाँ पर पहली दिखाई दी है, शुरुआत से लेके अभी तक वो एनर्जी रिपीटेड वे में दिखाई दे रही है कि आपके पार्टनर को मतलब जहाँ से उन्होंने विश्वास किया था कि ये ट्रस्ट ब्रेक नहीं करेंगे, उन्होंने ट्रस्ट ब्रेक किया है शायद आपके पर्सन का। इस पर्सन की सीधी एनर्जी बताऊं आज की, सीधी सीधी एक लाइन में, कि इस पर्सन का भरोसा उठ गया सभी के ऊपर से, ठीक है। अब आएगा इस पर्सन को ईश्वर पे विश्वास, ठीक है। जब आपका ईश्वर पे विश्वास आता है उसके पहले आपका इंसानों पे से विश्वास उठ जाता है, ठीक है, तब आपका ईश्वर पे विश्वास बनता है। तो अभी मुझे यहाँ पर पहली एनर्जी से लेके अभी तक की जो एक लाइन की एनर्जी है वो ये है कि इस पर्सन का विश्वास सभी के ऊपर से उठ गया है। चलिए देखते हैं आपके लिए कार्ड्स क्या बताते हैं, कार्ड्स की एनर्जी क्या है। हम्म देखो यहाँ पर ऐसी एनर्जी निकल के आ रही है आपके पार्टनर की। अगेन यहाँ पर नाइन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है। आपके पर्सन की फ्रीडम की डिमांड है, इस पर्सन को फ्रीडम चाहिए अब अपनी लाइफ के अंदर, ठीक है। ये वही इंसान थे जिन्होंने समाज, ये वो, मेरा परिवार, लोग क्या कहेंगे, एटसेट्रा एटसेट्रा, दुनिया भर की चीज़ें जो मेरे व्यूअर्स कहते हैं कि मैम मेरे पार्टनर ने ये चुना वो चुना, आज वही इंसान कहता है कि मुझे फ्रीडम चाहिए, मुझे आज़ादी चाहिए। जब आप अपनी लाइफ के अंदर कुछ ऐसी चीज़ों का चुनाव करते हो जो आपके अंदर से नहीं आ रहा, it means कि कहीं ना कहीं आपकी सोल कॉलिंग कुछ और है, लेकिन क्योंकि आपकी बुद्धि आ, अलग दिशा में कार्य करती है और आप लोगों से डरते हो या फिर आपके अंदर you know strength नहीं है, करेज नहीं है, आप ऐसी चीज़ों का चुनाव कर लेते हो मजबूरन जो आप करना नहीं चाहते थे। आप कभी भी नोटिस कर लीजिएगा, आपकी सोल की कॉलिंग कुछ और है। मान लीजिए आपकी सोल चाहती है कि आप ये काम करें, लेकिन दुनिया आपको कह रही है यार तुम्हें ये काम करना पड़ेगा क्योंकि ऐसे ही समाज चलता है, ऐसी लाइफ चलती है, अगर हम ये नहीं करते हैं तो ऐसा होता है, वैसा होता है, कंडीशनिंग होती है, ठीक है। अब मान लीजिए आपकी हो गई अवेकनिंग, अब सोल कॉलिंग बहुत स्ट्रांग हो जाएगी आपकी। अवेकनिंग के बाद ऐसा होता है कि सोल कॉलिंग बहुत स्ट्रांग हो जाती है। एक तरफ आपका मन पूरी तरीके से लगा होगा और दूसरी तरफ लोग आपको समझाने की कोशिश कर रहे होंगे कि ऐसे नहीं ऐसे करो, ये तुम्हारे लिए अच्छा है। आपको सबको पता है कि मैट्रिक्स के लोग, मैट्रिक्स के जो लोग होते हैं वो आपको लॉजिकली और प्रैक्टिकली सारी चीज़ें समझाते हैं कि ये करोगे तो तुम्हारे लिए अच्छा रहेगा, फिर तुम्हें इधर से इतनी ग्रोथ मिलेगी। वो आपको ये नहीं बताते कि अच्छा क्या है बुरा क्या है, वो सिर्फ इतना बताते हैं कि लॉजिकली आपके लिए, आपके लिए बेस्ट क्या है, ठीक है। अब उस समय पर ना अगर आप किसी गलत चीज़ में फंस रहे होंगे ना, तो आपकी सोल कॉलिंग बहुत स्ट्रांग होगी, ये मत करो, ये सही चीज़ नहीं है। लेकिन आपका जो बाहरी दिमाग होगा वो ये कहेगा कि यार अगर ये हम कर लेते हैं तो आज हमें मतलब आगे चलकर हमको बहुत सक्सेस मिल जाएगी, या फिर मेरे को बहुत अच्छा पार्टनर मिल जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। वो सोल कॉलिंग को इग्नोर कर देते हैं। और सोल कॉलिंग को इग्नोर करने के बाद आप फंसोगे ही फंसोगे, क्योंकि सोल कॉलिंग अगर थी, अगर इंट्यूशन स्ट्रांगली गाइड कर रहे थे, अंदर से आवाज़ आ रही थी कि यार मत कर, जाने दे, यार मत कर, जाने दे, छोड़ दे, मत कर, फिर भी तुमने किया, it means कि तुम गलत दिशा चले गए। आपके जो पार्टनर है ना, इनकी भी एनर्जी होती है, सब फ्रीडम चाहते हैं अपनी लाइफ में, सब चाहते हैं कि मेरे को हस्बैंड मिले, वाइफ मिले, तो मैं उसके साथ खुलकर ज़िंदगी को जी सकूँ, ठीक है, वो मुझे कंट्रोल ना करे, मैं उसे कंट्रोल ना करूँ, ठीक है, हम दोनों सोल पर्पस करें या फिर हम अपनी लाइफ के पर्पस को पूरा करें। ये ना हो कि तुम्हें यही करना पड़ेगा, तुम्हें यहीं रहना पड़ेगा चार दीवारी में, तुम यहाँ नहीं जा सकते, तुम वहाँ नहीं जा सकते, दुनिया भर की रोक टोक बहुत सारे लोगों की लाइफ में होती है, बहुत सारे लोग की लाइफ में नहीं होती है, डिपेंड करता है। लेकिन मतलब हंड्रेड परसेंट खुश नहीं होते लोग बाग शादी में, क्योंकि वहाँ पर कुछ ना कुछ एडजस्टमेंट करनी पड़ती है। तो एक तरीके से ना फ्रीडम नहीं मिल पाती पूरी तरीके से कि आपको हर चीज़ करने की आज़ादी है, उसके बाद आप अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा खुश हो। और ख़ास तौर से अगर आप मैरिजेस कर रहे हैं, कार्मिक मैरिजेस कर रहे हैं, तो वहाँ तो बहुत स्ट्रांगली ये सारी चीज़ें पॉसिबल नहीं हो पाती हैं। आपके जो पार्टनर हैं उनकी एनर्जी में मुझे नाइन ऑफ पेंटिकल्स सन की एनर्जी में ये दिखाई देता है कि आपके पार्टनर इस वक्त में चाहते हैं कि इन्हें फ्रीडम मिले, स्वतंत्रता मिले, इन्हें इनके मन की करने की आज़ादी हो, ठीक है। ये बिल्कुल भी लोगों के आ, साथ में रहकर उनकी मर्जी के हिसाब से ज़िंदगी को नहीं जीना चाहते। यहाँ पर सन की एनर्जी, और ख़ास तौर से अगर किसी की बर्थ चार्ट में मैंने बताया था कि सन अगर बहुत पावरफुल प्लेसमेंट है सन की, ठीक है, ऐसा व्यक्ति अपने आप को लीडर मानता है, ऐसा व्यक्ति अपने आप को बहुत राजा मानता है, ठीक है, और सन को झुकना आता ही नहीं है।
गलत जगह पे तो बिल्कुल नहीं। राजा महाराजा जो हैं वो झुकते थे गुरुओं के सामने, ठीक है, लेकिन आ, कोई कोई नालायक इंसान आ जाता था या फिर कोई असुर राक्षसों के आगे वो कभी नहीं झुकते थे। यहाँ पर वो एनर्जी निकल के आ रही है कि जहाँ पर सन एनर्जी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। ऐसे ऐसे जो लड़के होते हैं, लड़कियाँ होती हैं, इनको आप बहुत ज़्यादा लंबे टाइम तक दबाकर, डोमिनेट करके घर के अंदर अपनी मर्जी चलाकर नहीं रख सकते, ठीक है। कभी ना कभी तो ये बहुत गंदे फटेंगे, फूटेंगे और फिर बाहर निकलेंगे। तो इनकी एनर्जी ये होती है। यहाँ पर वो सन और नाइन ऑफ पेंटिकल्स मुझे वही एनर्जी दे रही है कि आपके पर्सन को फ्रीडम चाहिए, इनको चाहिए कि अपनी मर्जी से काम कर सकें, क्योंकि हर वक्त ना इस पर्सन को जैसे कंट्रोल किया जा रहा है। उसके बाद six of wands and high priestess, आपके पार्टनर आपसे इंस्पायर हो रहे हैं। अगेन मैंने आपको पहले ही बताया था कि जिस तरीके से आपको सक्सेस मिल रही, विक्ट्री मिल रही, आपको आज़ादी मिल रही, आपके जो इंट्यूशंस हैं वो स्ट्रांग हो गए हैं, ये सारी चीज़ें ना कहीं ना कहीं आपके पार्टनर को इंस्पायर कर रही हैं, क्योंकि उनको लगता है कि ये ज़िंदगी तो मैं चाहता था या मैं मैं चाहती थी। हर कोई ना फ्रीडम की ज़िंदगी चाहता है, ठीक है, हर कोई खुशियाँ चाहता है, हर कोई फ्रीडम की ज़िंदगी चाहता है। कोई ऐसा इंसान नहीं है जो ये कहे कि मुझे आज़ादी नहीं चाहिए या मुझे फ्रीडम की ज़िंदगी नहीं चाहिए या फिर मुझे खुशियाँ नहीं चाहिए, कोई नहीं है ऐसा, सब चाहते हैं। ओके, तो यहाँ पर वो एनर्जी आ रही सिक्स ऑफ वॉन्ड्स से हाई प्रीस्टेस, इस पर्सन को लग रहा है कि आप सही निकल गए, आपका सही रहा, आपका सब कुछ बढ़िया रहा। सही बात है, किसी भी ऐसी चीज़ का चुनाव करने से अच्छा है कि आप अकेले रहें। मुझे तो ये हरी ने बहुत पहले सिखाया था कि किसी गलत चीज़ में फंस कर दुनिया की नज़रों में अच्छा होने से अच्छा है कि आप अकेले रहें और आप ऐसी चीज़ों पर, ऐसी चीज़ों के साथ रहें जो आपको सर्व करती हैं, आपको डिज़र्व करती हों, ठीक है। मतलब आप किसी ऐसी जगह पर हैं जहाँ पर आप खुश नहीं हैं, बस दुनिया आपको देख रही है बस आप, लेकिन आपको कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा है, आप तो बिल्कुल, आप बिल्कुल खुश नहीं हैं, ना ही आपका कुछ काम करने का मन कर रहा है, ना ही आप मतलब एक अपनी ज़िंदगी को देख पा रहे हैं। मतलब सीधे सीधे ये किसी गलत इंसान के साथ रहने से अच्छा है कि अकेले रह लें, ठीक है। सीधी सीधी बात होती है ये। तो हर इंसान यही चाहता है अपनी लाइफ के अंदर कि या रहे तो सही इंसान के साथ रहे, वरना अकेला रहे। ये कोई इंसान उस इंसान को परेशान तो ना करे। यहाँ पर वो एनर्जी दिख रही है। इसके अलावा आपके पार्टनर चाहते हैं कि आप उनसे बातचीत करें। अब आपने यहाँ से कॉल कॉल मैसेजेस करने बंद कर दिए इस पर्सन को, वो चीज़ें भी जैसे इस पर्सन को हर्ट करती हैं कि इनको हर बार बोझ सा लगता है आपको मैसेज करते वक्त या कॉल करते वक्त, क्योंकि आप तो सामने से करते ही नहीं हो, आप तो आप बिल्कुल भी नहीं करते हो। तो जिनके अंदर ईगो बहुत ज़्यादा होता है, अगेन मैं बता रही हूँ, जिनके अंदर ऐसी एनर्जी होती है कि आ, मैं ही क्यों करूँ, मैं ही क्यों सामने से जाऊँ, उनको अगर आप एक दो बारी कॉल कर दें तो आपको लगा सकते हैं, लेकिन अब हर बारी उनको ही करना पड़ रहा है, हर बारी वहीं से आ रहा है, हर बारी उन्हीं को सोचना है कि वो आपसे बात करें, उनको ही मन कर रहा है, तो उनको लगता है कि आपको इंटरेस्ट नहीं है, ज़बरदस्ती वो आपको कॉल करके परेशान करते हैं।
यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं जो अब कॉल वॉल मैसेज वैसेज से बहुत ऊपर उठ चुके हैं, उनको ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता, कॉल आए तो ठीक, ना आए तो ठीक, मतलब वो अपनी ज़िंदगी में, अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा सेटल्ड हैं, खुश हैं और कहीं ना कहीं उनने उनने उम्मीद खो दी है। देखो एक चीज़ होती है, अगर आपको उम्मीद है तो आपको इंटरेस्ट है, अगर आपको उम्मीद ही नहीं है तो आपका इंटरेस्ट ख़त्म है, सीधी बात। तो यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं जिन्हें उम्मीद ही नहीं है अपने पार्टनर से किसी चीज़ को लेकर, तो आपका इंटरेस्ट भी बहुत ज़्यादा ना हो, हो सकता है आपको इंटरेस्ट ही ख़त्म हो गया हो, तो आप सामने से कॉल मैसेज नहीं लगाते आप इस पर्सन को। लेकिन आपका पार्टनर चाहता है आपसे बात करना, लेकिन हर बार उसको ही बात करनी पड़ रही है, उसको ही कॉल लगाना पड़ रहा है, उसको ही मैसेज करना पड़ रहा है, तो उसकी ईगो को फिर से चोट पहुंचती है। उसको तो अभी भी ईगो है ना, ठीक है ना, उसको तो अभी भी ईगो है, तो वो उसको बहुत चोट पहुंचती है कि अगर वो आपको कॉल करेगा, मैसेज करेगा, तो वो अपने मन में ये सोचते हैं कि मैं ही क्यों करूँ हर बार, या मुझे ही करना पड़ रहा है, अब तो वो मेरी तरफ देखता भी नहीं है, देखती भी नहीं है, उसको तो मन ही नहीं करता एक बार सामने से कॉल कर। इस तरह की एनर्जी आपके पार्टनर की है, ठीक है। ये एनर्जी आपके पर्सन की निकल के आ रही है। देखते हैं अल्फ़ाबेट्स क्या है। एक सॉन्ग मुझे चैनल हो रहा है, ख्वाबों की वो रानी है। आपके में, आप में से हो सकता है किसी के पार्टनर आपको ये डेडिकेट करना चाहते हो, ख्वाबों की वो रानी है। यहाँ पर लेटर है B D S Z A F X O Y P N X. यहाँ पर 504 नंबर है। कुछ यहाँ पर बन रहे हो वर्ड्स वगैरह आपकी, यहाँ पर आपका कुछ नाम वाम बन रहा हो तो बना लीजिएगा, ठीक है। ओके सो गाइज ये आपकी रीडिंग है। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो like this video, subscribe my channel. Thank you guys.